Hello friends, welcome to HR Learning. HR Learning में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम लोग डिस्कस कर रहे थे CTET previous year paper और ये 2014 पेपर का चाइल्ड डेवलपमेंट padagogy का जो part -2 है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले पार्ट में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं 15 एमसीक्यू, आज हम लोग देखेंगे 15 और एमसीक्यू। तो आइए शुरू करते हैं। आज के लिए पहला क्वेश्चन है, गर्ल्स स्टूडेंट्स यानी छात्राएं क्या होता है? Are as good in mathematics as boys of their age, यानी अपनी उम्र के लड़कों की तरह ही गणित में अच्छी है। छात्राएं भी यानी गर्ल्स भी क्या होता है, अपनी उम्र के लड़कों की तरह ही क्या होता है, गणित में अच्छी है। ऐसा नहीं है कि गर्ल्स और बॉयज़ में डिफ्रेंशिएट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। गर्ल्स में भी जो क्षमताएं है बॉयज़ में भी उसी तरह की सिमिलर एक ही तरह की क्षमताएं मौजूद होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Difficulty in recalling sequence of letters in words and frequent loss of visual memory is associated with, यानी शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने के, पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना और अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास से संबंधित है। किसने संबंधित होगा ये? डिसलेक्सिया, यानी जो अक्षरों का जो क्रम है उसमें पढ़ने में कठिनाई होती है। यानी हम लोग आसान भाषा में समझे, यानी पढ़-, पढ़ने की जो कठिनाई होता है यानी रीडिंग डिसऑर्डर होता है, वो क्या होता है, डिसलेक्सिया होता है। यानी पहला क्वेश्चन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Education of all in schools for all could be a tagline for which of the following, यानी सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार वाक्य हो सकता है? यह हो सकता है इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा का ही क्या है, टैगलाइन है, सभी के लिए, सभी के लिए विद्यालय में सभी की शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Fluency, elaboration, originality and flexibility are the factors associate with, यानी पूर्वापूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन देश के साथ संबंधित तथ्य है। यह होता है गिफ्टेडनेस यानी प्रतिभा। पहला क्वेश्चन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Gifted students may be asked to spend more time on questions dealing with, यानी प्रतिभाशाली जो शिक्षार्थी है वो देश से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। यह क्रिए-, क्रिएटिव, क्रिएटिंग यानी सर्जन करने वाली क्वेश्चनों में ज़्यादा समय देने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
Learning disabilities in mathematics can be assessed most appropriately by which of the following tests, यानी गणित में अधिगम नियोग्यता का आकलन निम्न में से निम्न में से किस परीक्षण द्वारा सर्वाधिक उचित तरीके से किया जा सकता है? इसका करेक्ट आंसर होगा डायग्नोस्टिक टेस्ट, यानी निदानात्मक परीक्षण। निदानात्मक परीक्षण के द्वारा ही क्या कर सकते हैं, जो गणित में अधिगम नियोग्यता होता है उसका आकलन अच्छी तरह से किया जा सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Concept maps are most likely to increase understanding of new concept by, यानी सिद्धांत चित्र देश के द्वारा नवीन अवधारणा अवधारणाओं की समझ बढ़ाते हैं। तो इसका क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर होगा increasing ability to organise information logically, यानी तर्कपूर्ण ढंग से सूचनाओं के सूचनाओं को व्यवस्थित करने की योग्यता को बढ़ाने, यानी फोर नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। According to the theory of social learning of Albert Bandura, which of the following is true? Albert Bandura के सामाजिक अधिगम सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है? इसका करेक्ट आंसर होगा modelling is a principal way for children to learn. बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूप यानी मॉडलिंग एक मुख्य तरीका है। जो अल्बर्ट बंदूरा है उन्हें मॉडलिंग मॉडलिंग पर क्या है ज़्यादा ध्यान दिया है, जो बच्चे क्या कर सकते हैं मॉडलिंग के द्वारा सीख सकते हैं। Next question, deductive reasoning involves, यानी निगमनात्मक तर्क तर्कना में शामिल है। क्या है? Reasoning from general to particular, यानी सामान्य से विशिष्ट की ओर तर्कना। यानी पहला क्वेश्चन क्या होगा, पहला ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा, यानी सामान्य से विशिष्ट की ओर तर्कना, reasoning from general to particular, ये होता है डिडक्टिव रीजनिंग इन्वॉल्व, यानी निगमनात्मक तर्कना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। When children learn a concept and use it, practice helps in reducing the errors committed by them. This idea was given by, यानी जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा जा, आ, की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। ये विचार किस, किसके द्वारा दिया गया है? ये होगा ई एल थॉर्नडाइक, यानी ई एल थॉर्नडाइक ने क्या दिया था? ट्रायल एंड एरर मेथड। उन, उसने बताया कि अभ्यास के द्वारा ही क्या किया जा सकता है, जो एरर है, जो त्रुटियाँ है वो ठीक किया जा सकता है या फिर कम किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Question number 26, which of the following skills is associate with emotional intelligence, यानी निम्न में से कौन सा कौशल संवेग संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, इम्पैथाइजिंग, यानी समानुभूति देना। समानुभूति देना यह क्या होता है? इमोशनल इंटेलिजेंट का एक कौशल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। The inner force thus stimulates and compels a behavioural response and provide specific specific direction to the response is. एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित प्रोत्साहित करता है और व्यवहारिक प्रतिक्रिया के लिए बाध्य करता है एवं उस प्रतिक्रिया को विशेष दिशा उपलब्ध कराता है, ये किसका हो, क्या होगा? इसका होगा करेक्ट आंसर अभिप्रेरण यानी मोटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which term is often used interchangeably with the term motivation, यानी निम्न में से कौन सी शब्दावली प्राय अभिप्रेरणा के साथ अंत बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है? इसका करेक्ट आंसर होगा नीड यानी आवश्यकता। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Thus motives deal with the need to reach satisfying feeling states and to obtain personal goals. Thus प्रेरणाएं अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्थाओं तक पहुंचने और व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त कर प्राप्त करने की आवश्यकता को संबंधित करता है। इसका करेक्ट आंसर होगा अफेक्टिव यानी भावात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which one of the following is a factor that affects learning positively? निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक प्रकार से प्रभावित करता है? इसका करेक्ट आंसर होगा मीनिंगफुल एसोसिएशन यानी अर्थपूर्ण संबंध। अर्थपूर्ण संबंध ही क्या कर सकता है? अधिगम में यानी लर्निंग में पॉजिटिव या फिर सकारात्मक प्रभाव या प्रभावित कर सकता है। तो ये हो गया हमारा 2014 का चाइल्ड डेवलपमेंट padagogy का सॉल्व। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद।